Hello friends, movie lovers channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक American romantic comedy film Roman Holiday का एक्सप्लेनेशन देखते हैं, जो रिलीज हुई थी 1953 में और इसे डायरेक्ट किया था हॉलीवुड की गोल्डन एज के दौर के ग्रेटेस्ट फ़िल्म मेकर्स में से एक विलियम वाइलर ने। यह फ़िल्म लोकेशन पर ही शूट की गई थी इटली के शहर रोम में। सत्तर साल पहले का रोम देखने को मिलता है इस फ़िल्म में। अमेरिकन फ़िल्म इंस्टीट्यूट की top ten greatest romantic comedy films में इसकी रैंक है नंबर फोर। रोमांस, कॉमेडी और इमोशंस की वजह से ये बेस्ट फ़िल्म है जो आज क्लासिक बन चुकी है। मेन कास्ट में है Gregory Peck, Audrey Hepburn, Eddie Albert. Story लिखी थी डॉल्टन ट्रम्बो ने। फ़िल्म की कहानी में एक राजकुमारी है जो अकेले ही इटली के शहर रोम घूमने निकलती है और उसकी मुलाकात एक अमेरिकन रिपोर्टर से होती है। दोनों एक दूसरे को चाहने लगते हैं और प्यार हो जाता है। IMDb Rating है एट। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं Roman Holiday की स्टोरी। राजकुमारी एन अपने देश के ट्रेड रिलेशंस को बेहतर बनाने के लिए यूरोप के कई शहरों के टूर पर है। अब एन रोम आ चुकी है। रोम में पूरे दिन मीटिंग्स के बाद वो थक जाती है और उसके डॉक्टर ने उसे एक इंजेक्शन लगाया ताकि थोड़ी देर में उसे नींद आ जाए। प्रिंसेस एन को अपनी लाइफ में बोरियत होती है क्योंकि हर चीज़ में इतना ज़्यादा डिसिप्लिन होता है कि कई बार तो उसे गुस्सा आ जाता है, मतलब कि सुबह से एक ही शेड्यूल को फॉलो करना। वो उस रात क्या करती है, जब वो अकेली होती है तो रोम शहर को देखने के लिए चुपचाप अपने रूम और अपने देश की एम्बेसी को छोड़ देती है। फिर दवा का असर शुरू हो जाता है और एक बेंच पर लेट जाती है। अमेरिकन न्यूज़ सर्विस के एक अमेरिकन रिपोर्टर जिसका नाम जो ब्रैडली है, वो एन को देखता है और नशे की हालत में उसे वहां से ले जाता है अपने अपार्टमेंट। अब सुबह होती है और अचानक जो की नींद खुलती है और वो परेशान हो रहा है क्योंकि उसे प्रिंसेस एन का इंटरव्यू लेना था आज और उसने मिस कर दिया। राजकुमारी एन को प्रेस वालों से मिलना था आज ही के दिन। जो अपने ऑफिस जाता है और बॉस से बोलता है कि उसने इंटरव्यू किया है प्रिंसेस एन का, बट तभी उसका बॉस बोलता है कि जो इतना मत झूठ बोलो जॉब बचाने के लिए, क्योंकि प्रेस वालों को आज ही पता चला है कि राजकुमारी की तबीयत ख़राब है। और वो उसे न्यूज़पेपर दिखाता है और ये न्यूज़पेपर देखकर हैरान हो जाता है जो, क्योंकि जो लड़की है वो एक्चुअल में ही प्रिंसेस एन है। हालांकि जब वो रात को उसे अपने घर लेके गया था तब उसे पता नहीं था कि वो प्रिंसेस एन है। अब जो खुश होता है और अपने बॉस से बोलता है कि वो राजकुमारी एन का इंटरव्यू लेकर आएगा और पिक्चर्स भी होंगी। बॉस बोलता है कि अगर तुम ये करते हो तो उसे फाइव थाउजेंड डॉलर्स दूंगा और अगर तुम ये शर्त हारते हो तो तुम्हें उसे फाइव हंड्रेड डॉलर्स देने होंगे। जो अपार्टमेंट जाता है, एन जब सोकर उठती है तब वो जो से पूछती है कि वो कहाँ है। जो बताता है कि तुम रात नशे में थी, वो उसे अपने अपार्टमेंट ले आया और तब से तुम सो रही हो। एन थैंक्स करती है जो का और वो बोलती है कि अब वो यहाँ से जाना चाहती है। एन बाय कहकर चली जाती है जो को। जो अपने दोस्त अरविंद को फोन करता है कि जल्दी से कैमरा लेकर आओ, कुछ पिक्चर्स लेनी है। इधर अब जो पीछा कर रहा है एन का, क्योंकि उसका मकसद है किसी तरह से एन का इंटरव्यू लेना। एन आइसक्रीम खा रही है और ऐसी जो सीढ़ियों से उतर रहा है, ये फेमस स्पेनिश स्टेप्स हैं।
जो हेलो बोलता है एन को, जैसे कि कोई अचानक से वो मिला हो, और एन भी हेलो बोलती है। एन अपना नाम आन्या बताती है जो को, और वो बोलती है कि वो अपने स्कूल से भागकर आई है, वो बोर हो चुकी थी अपने स्कूल में, इसलिए उसे रोम घूमना है, लेकिन अब वो अपने घर जाना चाहती है। बट जो कहता है कि ऐसा मौका फिर नहीं मिलेगा रोम को घूमने का, मैं तुम्हें पूरा शहर घुमाऊंगा और ये एक्सपीरियंस तुम कभी नहीं भूल पाओगी। एन हाँ कर देती है। अरविंग भी आ जाता है और दोनों से मिलता है। जो होटल जाता है और अरविंग से बताता है कि ये जो लड़की ये आन्या नहीं है, ये प्रिंसेस एन है और इसका इंटरव्यू ले सकते हैं और पाँच हज़ार डॉलर मिलेंगे, जिसमें से तुम्हें भी हिस्सा मिलेगा, बस तुम्हें पिक्चर्स क्लिक करनी है उसकी जब वो घूमने लगेगी रोम शहर को। अब एन और जो निकलते हैं रोम घूमने, बड़ा अच्छा माहौल देखने को मिलता है, जैसे कि छुट्टी और सब लोग एंजॉय करने के लिए निकले हैं रोम घूमने। उधर राजकुमारी की प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स की टीम भी आ चुकी है रोम में, जो एन को वेस्पा स्कूटर पर शहर घुमाता है। अब वेस्पा स्कूटर को चलाती है प्रिंसेस एन, वो ठीक से चला नहीं पाती और पुलिस उन्हें अरेस्ट कर लेती है, हालांकि वो वहां से बच जाते हैं। अब दोनों माउथ ऑफ ट्रूथ का दौरा करते हैं, जहां जो एन को यह सोचकर धोखा देता है कि उसका हाथ कट जाएगा अगर उसने हाथ दिया माउथ ऑफ ट्रूथ में। हालांकि एक तरह का मजाक होता है ये। अब बाद में वो कोलोसियम भी देखते हैं। अब जो एक ऐसी जगह ले जाते हैं एन को जहां विश पूरी होती है। एन विश करती है अपने मन में, बट वो जो से कहती है उसने जो विश की है वो उसकी शायद कभी पूरी नहीं हो सकती। अब शाम को बोट पर डांस पार्टी हो, जो और एन दोनों वहां जाते हैं, बड़ा एंजॉय करते हैं, लेकिन वहां एक हंगामा खड़ा हो जाता है। पुलिस आ जाती है, एन को घर ले जाने की कोशिश करती है, बट जो और उसका दोस्त अरविंद की लड़ाई हो जाती है सिक्योरिटी गार्ड से, और किसी तरह से जो और एन वहां से भाग पाते हैं। दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और अब यहाँ पता चलता है सीन में कि दोनों एक दूसरे को चाहने लगे हैं। एन को जो अपने अपार्टमेंट ले जाता है। अब दोस्तों फिल्म का ये पहला इमोशनल सीन है जहां एन कहती है कि काश जो मैं तुम्हारे लिए डिनर बना पाती और बाकी के घर के काम भी करती, क्योंकि जो बताता है कि वो यहाँ अकेले ही रहता है अपार्टमेंट में और वो जो लंच है और ब्रेकफास्ट डिनर सब वो भारी करता है। और एन कहती है कि उसके पास और भी कई जिम्मेदारी है और उसे वो पूरा करना है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोनों फिर से गले मिलते हैं और एन कहती है कि जो उसे अपने घर छोड़ दो। आखिरी बार दोनों किस करते हैं और एन कहती है कि जैसे ही मैं कार से उतर जाऊं तो तुम उसका पीछा मत करना, और ऐसे ही होता है। जैसे एन जाती है अपने घर की तरफ, थोड़ी सेकंड्स के बाद जो भी निकल जाता है अपने घर। दोस्तों फिल्म का दूसरा रोमांटिक इमोशनल सीन है। राजकुमारी एन जब घर लौटती है तो उसके जो दरबारी होते हैं वो बोलते हैं कि राजकुमारी तुम ऐसे घर से नहीं भाग सकती, तुम्हारे पर जिम्मेदारी है देश की और तुम ऐसे गायब हो गई, ये बहुत गलत काम किया और तुम एक लापरवाह इंसान हो। तब राजकुमारी एक जवाब देती है, अगर मैं अपने परिवार और देश के प्रति वफादार नहीं होती तो मैं आज यहाँ आती ही नहीं और हमेशा के लिए चली जाती। कहने का मतलब है कि राजकुमारी एन अब पूरी तरह जिम्मेदारी निभाने के लिए तैयार है। अब नेक्स्ट मॉर्निंग जो को बॉस आता है उसके घर और बोलता है कि राजकुमारी का जो इंटरव्यू लिया था वो कहाँ है और पिक्चर्स कहाँ है, लेकिन वो मना कर देते कि ऐसी कोई स्टोरी नहीं है। और अरविंद भी वहाँ आ जाता है एक एनवेलप लेकर। बॉस को बहुत गुस्सा आता है कि जो तुमने फिर से उसे धोखा दिया और 500 डॉलर अब तुम्हें देने होंगे जो तुम शर्त में हारे हो, और उसका बॉस वहाँ से चला जाता है। लेकिन बॉस कहता है कि आज इंटरव्यू होने वाला है, कम से कम ये इंटरव्यू तो अटेंड करो प्रिंसेस एन का। अरविंद पूछता है जो से तुम्हें क्या हो गया, तुम अब राजकुमारी एन की स्टोरी नहीं प्रिंट करवाना चाहते न्यूज़पेपर में पिक्चर्स के साथ।
जो बोलता है, तुम नहीं समझोगे दोस्त, और बोलता है अरविंद से कि तुम ये पिक्चर रख लो, अगर इसे बेचना चाहते हो किसी न्यूज़ एजेंसी को तो बेचकर पैसे कमा लो, और मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए। अरविंद भी समझ गया है कि जो को प्यार हो गया है प्रिंसेस एन से। इसके बाद जो और अरविंद एम्बेसी जाते हैं जहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है, और राजकुमारी जब दोनों को देखती है वो सरप्राइज हो जाती है। राजकुमारी एन प्रेस वालों के सवालों का जवाब दे रही है, और इसी बीच जो ब्रैडली बोलता है इशारों में, जो कुछ भी हुआ है उसके बारे में कुछ नहीं छपेगा। मतलब कि उसने इशारा दे दिया जो भी एक दिन उन्होंने बिताया था उसके बारे में वो किसी को नहीं बताएगा, और जो बाकी के जर्नलिस्ट हैं वो नहीं समझ पाते कि ये क्या बात है। राजकुमारी एन बोलती है कि सबसे अच्छा टाइम उसने रोम में बिताया और जो यादें हैं वो हमेशा याद रखेगी जब तक वो जिंदा रहेगी। ये फिल्म का आखिरी इमोशनल सीन है जहां एन और जो एक दूसरे को देखते हैं और उनके आंखों में आंसू साफ दिखाई देते हैं, क्योंकि एक दूसरे को वो प्यार करने लगे थे। और अब प्रेस वालों से हाथ मिलाती है प्रिंसेस एन और अरविंद से भी। अरविंद एक एनवलप देता है जो कि उसमें पिक्चर्स होते हैं प्रिंसेस एन के और जो उसने ट्रिप की थी जो के साथ। एक तरीके से ये गिफ्ट है जो हमेशा याद रखेगी प्रिंसेस एन। अब प्रिंसेस एन जो ब्रैडली से हाथ मिलाती है और लास्ट टाइम एक दूसरे को देखते हैं और धीरे धीरे सब रिपोर्टर्स अपने घर की तरफ चले जाते हैं, लेकिन जो वहीं खड़ा होता है। हालांकि एन भी चली गई है क्योंकि जो को प्यार हो गया था एन से, और ये एक्सपीरियंस और ये जो रोमांस था उसे वो हमेशा याद रखे। धीरे धीरे से अपने घर की तरफ चला जाता है और यहीं इस मूवी का एंड होता है। तो दोस्तों ये थी Roman Holiday की स्टोरी। और लास्ट में जब वॉक करते हुए जाता है जो ब्रैडली, वो एक आइकॉनिक सीन बन चुका है सिनेमा का। दोस्तों इस फिल्म को 10 ऑस्कर नॉमिनेशंस मिले थे और जीते थे 3। ऑड्री हेपबर्न की ये पहली फिल्म थी और उन्होंने कमाल की एक्टिंग की थी, जिसके लिए उन्हें ऑस्कर भी मिला था बेस्ट एक्ट्रेस का। ग्रेगरी पेक ने तो शानदार एक्टिंग की है और एडी एल्बर्ट ने भी बढ़िया परफॉर्मेंस दी है इस फिल्म में। अब दोस्तों Roman Holiday का इन्फ्लुएंस काफ़ी रहा है आने वाली रोमांटिक कॉमेडी फिल्म्स में। 1999 की romantic comedy film Notting Hill काफ़ी इंस्पायर्ड है Roman Holiday से। और दोस्तों Roman Holiday के कई सीन्स हैं जो आइकॉनिक सीन बन चुके हैं। आने वाली जो रोमांटिक ड्रामा फिल्म्स आई हैं या कॉमेडी फिल्म्स आई हैं रोमांटिक, उसमें आप साफ देख सकते हैं। दोस्तों ये फिल्म आपको एक बार देखनी चाहिए। बेहतरीन एक्टिंग, इमोशनल सीन्स और कुछ कॉमिक सीन्स और फाइनली 1950 के दशक का रोम शहर को देखना, जहां एक रोमांटिक फील आपको देखने को मिलती है इस फिल्म में।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, comment कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, bye bye, be happy and take care.